नमस्कार दोस्तों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। आज हम इस वीडियो में उत्तर प्रदेश जीके नमस्कार दोस्तों, मैं विकास, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। इस वीडियो में हम टॉप 38 बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे जीके के, जो आपकी police कांस्टेबल परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो ये जो सीरीज है आपकी 38 प्रश्नों की, वो आपकी चालू रहेगी आपके एग्जाम तक। तो आज आपका पहला वीडियो है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रश्न है आपका कि सबसे छोटा महासागर कौन सा है? Option A Atlantic, option B Arctic, option C Prashant या ऑप्शन डी हिंद। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है यानी आर्कटिक, वो आपका सही हो जाएगा। यानी सबसे छोटा जो महासागर है वो है आपका आर्कटिक महासागर। आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि निम्नलिखित में से क्या अविम राशि है? ऑप्शन ए प्रभेद, ऑप्शन बी श्यानता गुणांक, ऑप्शन सी गैस रचना, ऑप्शन डी प्लांक रचना। तो यहां पर ऑप्शन जो ए है यानी प्रभेद, वो आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न अगला है कि तेलुगु कृति अमुक्त मलवेड़ा का लेखक कौन था? Option A Devaraya, option B Harihar, option C Bukka, option D Krishna Devaraya. तो अमुक्त मलवेड़ा जो पुस्तक है यानी कृति है, उसके जो लेखक हैं वो हैं आपके कृष्ण देवराय। ऑप्शन डी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला है। प्रश्न है कि नकदी रिजर्व अनुपात किसका उपकरण है? ऑप्शन ए कृषि नीति का, ऑप्शन बी राजकोषीय नीति का, ऑप्शन सी कर नीति का, ऑप्शन डी मौद्रिक नीति का। तो यहां पर जो ऑप्शन डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, मौद्रिक नीति। यानी नकदी रिजर्व जो अनुपात है वो मौद्रिक, मौद्रिक नीति का उप, उपकरण है आपका, ठीक है। मौद्रिक नहीं है, सॉरी, मौद्रिक है, ठीक। प्रश्न अगला है कि बीसीजी टीके में सी शब्द से क्या अभिप्राय है? Option A calumet, option B chlorine, option C कफ, ऑप्शन डी कैडमियम। तो जो सी का जो अभिप्राय है, अर्थ है, वो है आपका कैलमेट। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे और प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि शेर शाह की महानता किसमें निहित है? ऑप्शन ए श्रेष्ठ जनरल होना, ऑप्शन बी धर्मनिरपेक्ष अभिवृत्ति, ऑप्शन सी हुमायूं पर जीत, ऑप्शन डी प्रशासनिक सुधार। तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है यानी प्रशासनिक सुधार वो बिल्कुल सही हो जाए, यानी शेरशाह की जो महानता है वो प्रशासनिक सुधार में निहित है। आगे बढ़ेंगे और प्रश्न अगला है कि वातावरण में मौजूद सल्फर के ऑक्साइड बारिश से धुल जाते हैं और क्या बनाते हैं? ऑप्शन ए झीलों में यूट्रोफिकेशन, ऑप्शन बी जीवाश्म ईंधन संग्रह का संरक्षण, ऑप्शन सी मृदा में पीएच का निम्न स्तरीकरण, ऑप्शन डी औद्योगिक धूम निर्माण। तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है यानी औद्योगिक धूम निर्माण वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है गुरु जल का रासायनिक संगठन क्या होता है? Option A D two O, option B H two O two, option C H D O, option D H two O. तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए है यानी डी टू ओ वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि कृषि से भारतीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा किस प्रकार मिलता है? ऑप्शन ए कच्चे माल की आपूर्ति करके, ऑप्शन बी दिए गए विकल्पों में से सभी सही हैं, ऑप्शन सी श्रमिकों को रोटी और कपड़ा मुहैया करा के, ऑप्शन डी औद्योगिक उत्पादों के लिए बाजार खोलकर। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए है सही हो जाएगा, यानी कच्चे माल की आपूर्ति करके। चलिए आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि लोकतंत्र ऐसी सरकार है जिसमें प्रत्येक की हिस्सेदारी होती है, यह किसका मत था? Option A Sheele, option B Abraham Lincoln, option C Plato, option D Gibbons. तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, नहीं अब्राहम लिंकन। लोकतंत्र ऐसी सरकार है जिसमें प्रत्येक की जिम्मेदार हिस्सेदारी होती है, जो कथन है अब्राहम लिंकन का है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि दादा भाई नौरोजी ने अपने धन का पलायन सिद्धांत का किस पुस्तक में वर्णन किया है? Option A British rule and its consequences, option B poverty and un British rule in India, option C nature of British colonial rule, option D exploitative nature of British rule in India. तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपका बी है यानी poverty and un British rule in India वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि मदर टेरेसा की जयंती मनाने के लिए उन पर टिकट निम्नलिखित में से किस देश ने प्रकाशित किया है? Option A Bharat, option B America, option C Pakistan या ऑप्शन डी यूके। तो ये जो टिकट किया है वो किया है आपका अमेरिका ने, ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इंटरनेट टेक्नोलॉजी में प्रयुक्त शब्द यूआरएल का क्या अभिप्राय है? Option A unique remote locator, option B unique resource locator, option C uniform remote locator या option D uniform resource locator. तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है यानी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि निम्नलिखित में से क्या स्वतः पोषित है? ऑप्शन ए टिड्डा, ऑप्शन बी शैवाल, ऑप्शन सी तितली, ऑप्शन डी मशरूम। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है यानी शैवाल वो आपका स्वतः पोषित है, बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है किस दिल्ली सुल्तान ने कठोर नीति अपनाई? Option A Balban, option B Ghiyasuddin Tughlaq, option C Iltutmish, option D Alauddin Khilji. तो जो बलबन था उसने कठोर नीति अपनाई थी, ऑप्शन ए बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि जिला कलेक्टर का पद कब बनाया गया? ऑप्शन ए 1786 में, ऑप्शन बी 1773 में, ऑप्शन सी 1772 में, ऑप्शन डी 1771 में। तो जो जिला कलेक्टर का जो पद है वो आपका 1772 में बनाया गया, ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Option A Washington, option B New Delhi, option C London, option D Geneva. तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है यानी जिनेवा स्विट्जरलैंड वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है अर्थशास्त्र मानव निर्मित उत्पादन उपकरण को किस रूप में से वर्गीकृत करता है? ऑप्शन ए संगठन, ऑप्शन बी श्रम, ऑप्शन सी उपकरण, ऑप्शन डी पूंजी। तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा यानी पूंजी। अर्थशास्त्र मानव निर्मित उत्पादन उपकरण को जो पूंजी रूप से वर्गीकृत करता है। अगला प्रश्न है औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की? Option A Pandita Ramabai, option B Dayanand Saraswati, option C Sarojini Naidu, option D Mahadev Govind Ranade. तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए है यानी पंडिता रमाबाई वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे और प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि सोडियम बाइकार्बोनेट से कार्बन डाइऑक्साइड निकालने में विफल अम्ल कौन सा होता है? ऑप्शन ए फॉर्मिक अम्ल, option B sulphuric acid, option C acetic acid, option D carbonic acid. तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है यानी कार्बनिक एसिड वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Option A doctor Rajendra Prasad, option B J L Nehru, option C Sardar Patel या option D doctor S Radhakrishnan. तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए है यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वो बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है कि संयुक्त राष्ट्र संगठन का मुख्यालय कहाँ है? Option A Washington, option B Rome, option C Geneva, option D New York. तो संयुक्त राष्ट्र संगठन का जो मुख्यालय है वो आपका न्यूयॉर्क में है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उप ओ सॉरी उस प्रथम भारतीय का नाम बताइए जिससे ओलंपिक खेलों में एनाबॉलिक एस्टेरॉयड का प्रयोग करने के कारण प्रतिबंधित किया गया। Option A Pratima Kumari, option B Sumita Laha, option C T Samancha Chanu या ऑप्शन डी अश्वनी अंकुजी अकुंजी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा, टी समांचा चानू। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि पर्यावरण में प्रदूषकों की उपस्थिति को सामान्यतः पीपीएम में व्यक्त किया जाता है। यहाँ पीपीएम का पूर्ण रूप क्या है? Option A particles per mole, option B pollutant prevent measures, option C purity per microgram, option C oh sorry option D parts per million. तो यहाँ पर ऑप्शन जो डी है पार्ट्स पर मिलियन वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है, जब पानी जम जाता है तो उसका घनत्व ऑप्शन ए घट जाता है, ऑप्शन बी बढ़ जाता है, ऑप्शन सी शून्य हो जाता है, ऑप्शन डी नियत रहता है। तो जब पानी जम जाता है तो उसका जो घनत्व है वो घट जाता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के प्रश्न जो मैंने इस वीडियो में करा दिए हैं। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।